हेलो नमस्कार and welcome back to my channel. मेरा नाम है पल्लवी, चैनल का नाम है Sahi Vichar. अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको English घर बैठे बैठे सीखने मिले और आपको कभी भी कहीं भी इंटरव्यू देने के लिए जाना है या लोगों से मिलना है और English की दिक्कत आ रही है तो वो आपकी दूर हो जाएगी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो खाने से रिलेटेड है। मतलब जब भी आप किसी restaurant में जाते हैं या hotel में जाते हैं तो किस प्रकार से English में बात करनी है ये आज हम देखने वाले हैं। क्योंकि बहुत बार कैसा होता है ना, हम बोलना तो चाहते हैं English में, बट कहीं ना कहीं हमारे शब्द हमें याद नहीं रहते हैं या फिर हमें पता नहीं होता कि सेंटेंसेस क्या बोलने हैं और फिर कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर हम डायरेक्टली hindi या मराठी में बोलना चालू कर देते हैं। वो गलत तो है नहीं, पर अगर English बोलोगे तो थोड़ा सा इम्प्रेशन अच्छा हो जाएगा। So let's get started. Imagine करो कि आपको टेबल बुक करना है किसी restaurant में, आपको फ्रेंड्स को पार्टी देनी है तो आप उनको लेके जाने वाले हो। सो, सबसे पहले जब आप फ़ोन करोगे तो ऑटोमेटिकली सामने वाला बोलेगा हेलो जे डब्ल्यू मैरियट या हेलो ग्रीन फूड या हेलो राधेश्याम, जो भी hotel का नाम है। फिर आप बोलोगे hi, I would like to reserve a table for four, मतलब मैं चार लोगों के लिए टेबल रिज़र्व करना चाहता हूँ, मतलब रखना चाहता हूँ। सो यू टेल देम कि कितने लोग आने वाले हैं और क्या करना है। सो आप टेबल बुक कर रहे हो। I would like to reserve, मैं चाहता हूँ, I would like to reserve table for four या सिक्स या एट या नाइन, जो भी आपका नंबर है, जितने भी फ्रेंड्स आप जा रहे हो उनका नंबर आप बताओगे। I would like to reserve table for four, मतलब चार लोगों के लिए मुझे टेबल रिज़र्व करना है। फिर वो बोलते हैं okay, what should be the timing या what time would you like to reserve. तो आप बोलोगे please reserve the timing seven thirty या फिर एट ओ क्लॉक, जो भी आपको डिसाइड किया है, जो भी आपने डिसाइड किया है आपके फ्रेंड्स के साथ, वो टाइमिंग आप वहाँ पे बोलोगे। फिर वो कहेंगे कि शुड आई कंफर्म इट, मतलब कंफर्म ले लूँ आपकी ऑर्डर या कंफर्म ले लूँ आपका रिजर्वेशन। तो फिर आप बोलोगे येस प्लीज़ कंफर्म इट, मतलब हाँ कंफर्म कीजिए। And then he will say thank you, you say thank you and the phone call ends. बहुत सिंपल है, सिर्फ तीन लाइनें, दो लाइनें याद रखनी है, तीन, दो तीन लाइनें याद रखनी है। एक, I would like to reserve a table for four, जितने भी लोग जाने वाले हैं उतना आपको नंबर बताना है। फिर आपको ये बताएं कि कौन से टाइमिंग तक आप वहाँ वहाँ पे पहुँचोगे। सो will reach by seven thirty और रिजर्व टाइमिंग सेवन थर्टी या जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है, राइट right? ये दो मेन सेंटेंसेस आपको याद रखनी है and then he will say thank you, you say thank you and the phone is done. और अगर उनके कुछ रूल्स होते हैं, लेट्स से कि you can not cancel the reservation later on या ऐसा कुछ, मतलब बाद में रिजर्वेशन कैंसिल नहीं कर सकते, तो वो आपको उस हिसाब से बताएगा। तो या तो आप अग्री कर सकते हो या फिर आप डिसअग्री कर सकते हो। So you can say yes no problem, या then you can say oh okay let me confirm once. अगर आपको लग रहा है कि आप रिजर्वेशन कैंसिल नहीं कर सकते और आपको लग रहा है कि शायद लोग आएंगे नहीं आएंगे, आप उसके बारे में डाइसी हो, तो सीधा सीधा तरीके से आप उनको बोल सकते हो कि okay I just confirm it once, मतलब मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूँ। Okay, so the phone call is done, the timing has come and आप साढ़े सात बजे वहाँ पे पहुँच जाते हो। अभी हाँ, इसी के साथ साथ फ़ोन कॉल पे आपका नाम भी पूछा जाएगा। सो, जो नाम आप फ़ोन कॉल पे बताओगे वही नाम आपको restaurant में जाके भी बताना पड़ेगा। So he will ask you the question saying in whose name shall I reserve the table, मतलब किसके नाम पे मैं ये टेबल रिजर्व करूँ। तो आप बोलोगे my name, so whatever your name is, so my name is Pallavi, so I say please reserve the name on the name Pallavi, please reserve the table on the name Pallavi. अभी यही नाम आप वहाँ जाके भी बोलोगे। So I had reserved a table for four in the name of Pallavi. So Pallavi के नाम से मैंने चार लोगों का टेबल बुक किया था, so that they remember and they know कि एग्जैक्टली कौन सा रिजर्वेशन था, कितने बजे तक का था और कितने लोग आने वाले थे, so that they can make the arrangements accordingly. And then they say yes please and then they lead you the way. उसके बाद जब आप बैठोगे तो थैंक यू बोलना मत भूलो। So when you sit down, when they lead you to the table and you sit down, you say thank you. So यहाँ तक पूरा कॉन्वर्सेशन जो है ये रिजर्व टेबल के बारे में होने वाला है। अभी इसके आगे जो भी आपकी ऑर्डर लेने के लिए आता है, ठीक है, तो अगर आपकी ऑर्डर डिसाइडेड है तो आप डायरेक्टली ऑर्डर दे सकते हो। मान लो कि आप अभी अभी आए हो, शायद आपने डिसाइड नहीं किया है और वो आके खड़ा हो गया, so what you can say is please give us five minutes. तो आप उनको बहुत प्यार से बोलोगे please give us five minutes, हमें पाँच मिनट दो ताकि आप डिस्कस कर लो किसको क्या खाना है, क्या ऑर्डर देनी है, and then you call them. Okay, also जब भी आप उनको बुलाओगे, so you can say excuse me, this is what you say. You can not say waiter, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। That's a very wrong interpretation and very wrong body language as well. So what you say is excuse me. Excuse me मतलब उनका ऑटोमेटिकली आपकी तरफ ध्यान जाता है, तो वो आपके टेबल पे चल के आएगा। Never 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 say that. Don't give them a treatment that they are doing some odd job. देखो, वेटर हो या कोई भी हो, जॉब सबका सेम ही होता है। एंड इनफैक्ट जो restaurant में काम करते हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्टफुल जॉब होता है। अगर आपको खाना ही नहीं मिला तो होगा क्या? So whenever you go to a restaurant और एनी hotel और एनी स्मॉल inns, you need to be very very careful with what kind of treatment you give there. So जो भी ट्रीटमेंट आप देते हो, जिस तरह से आप बात करते हो, वो लोग याद रखते हैं। सो, बहुत जेंटली, बहुत सॉफ्टली आप उनसे बात करना है। So you can say excuse me and then he walks up to your table. तो आपका ऑर्डर डिसाइड हो चुका है। सो, या तो you can say we would like to have या I would like to have. अगर अकेले हो तो I would like to have, अगर ग्रुप में हो तो we would like to have. So what you say is we would like to have, मतलब हम चाहते हैं कि हम पाव भाजी खाएँ या फिर जूस पिए या फिर सूप पिए या जो भी आपकी ऑर्डर है, राइट right? उसमें भी आप बोलोगे we would like to have three by two या वन बाई टू सूप, जो भी सूप है, मतलब दो लोग, एक सूप दो लोगों में आपको बांटना है। So whatever the order is you give them the order. वापस से you say thank you to them, क्योंकि उन्होंने आपकी ऑर्डर सुन ली, कंफर्म कर ली। So they have taken that much efforts and you also given that much efforts, so you say thank you to them. उन्होंने आपका सुना है, आपने उनका सुना है, ऑर्डर कंफर्म की है, तो आप उनको बोलते हैं thank you. Also during the restaurant कुछ ऐसे एटिकेट्स भी है, जैसे फॉर एग्जांपल बहुत ज़ोर से नहीं बात करनी है restaurant में। ये एक एडिशनल टिप दे रही हूँ। बहुत बार मैंने देखा है लोग restaurant में जाते हैं, ज़ोर ज़ोर से हंसी मजाक करते हैं। No, keep it to your table only. अपने टेबल तक रखो, सामने तीन चार टेबल्स को नहीं बताना है किस बारे में बात कर रहे हो। So you have to be soft and very polite there in the restaurant. थोड़ा बहुत हंसी मजाक करना ही है, बट नॉट टू एक्सटेंट कि बाकी लोग डिस्टर्ब हो जाए। सो, जब भी खाना आता है, आप खाना खाते हो अच्छे से एंड uh, फिर देन अभी आता है बिल की बारी, मतलब जो बिल आता है आपका, कितना खाना खाया, जो पैसे आपको देने होते हैं। Now here you can not say bill please, bill दे दो, no. What you say is check please. What do you say? Check please. That means we are done, हमारा हो गया है, हमें बिल चाहिए, check please. And then he says yes, you take the check and you read the bill. Once you read the bill you understand कि हाँ बराबर कैलकुलेशन है। कभी कभार हो सकता है गलती हो सकती है because there are so many people in the restaurant, so एक दो बार गलती भी हो सकती है maybe. So it's better that you check the bill, bill एक बार चेक कर लो एंड फिर you call them excuse me. अगर आप कार्ड वगैरह पे करने वाले हो तो you can ask is there card payment allowed या फिर is there card payment available, मतलब कार्ड पेमेंट है क्या। तो अब वो बोलता है हाँ या फिर ना, जो भी है। अगर हाँ है तो you tell them yeah please take the card and you hand over the bill to him, तो वो बाकी ये प्रोसेस करता है। ऑल्सो To be a good customer and to make the restaurant grow as well, you can always leave a reply, a feedback we call it as. एक फीडबैक जाते जाते दे देना, जैसे कि खाना अच्छा था या फिर कोई अगर एक चीज़ आपको अच्छी नहीं लगी तो आप उसके बारे में बात कर सकते हो। It is completely fine, they welcome feedbacks, क्योंकि वापस से अगर उस restaurant में आपको जाना है तो आपको पता होना चाहिए कि वो restaurant क्या करता है, किस तरह से खाना बनता है या फिर किस तरह की टेस्ट है उसकी। And it is completely fine to make them grow. So you leave a small feedback saying कि द फूड वाज डिलीशियस, बहुत अच्छा लगता है उनको। These are etiquettes. सो इस तरह से आप restaurant में पहले तो बात करते हो। ऑल्सो जब आप पानी मांगते हो तब भी ऐसे नहीं मांगना है कि पानी, no. So you can say excuse me water please, मतलब पानी दे दो। So everything has to be very very polite, बहुत विनम्रता से बात करनी है, चिल्लाना नहीं है, किसी भी हाल में रूड बिहेवियर नहीं दिखाना है। So these are like few sentences which you can say. ये uh, कुछ सेंटेंसेस है जो आप English में uh, कोई restaurant में बात कर सकते हो। ऑल्सो uh, कभी कभार ऐसा भी होता है कि कुछ रेस्टोरेंट्स की दिन की स्पेशलिटीज़ होती है कि आज दम बिरयानी स्पेशल है या फिर uh, कोई uh, कोई इंडियन कुजीन है जो स्पेशल है, तो आप वो भी पूछ सकते हो। लेट्स से आपकी ऑर्डर डिसाइड नहीं हुई है, ठीक है, और आपको ऑर्डर डिसाइड करनी है, तो आप उस वेटर को पूछ सकते हो can you please tell me today speciality, मतलब आज की स्पेशल डिशेस बता सकते हो क्या। And then you ask them. So for example वो बोलता है कि paneer kadhai is today special. So आप पूछते हो इट इज़ मीडियम स्पाइसी और टू स्पाइसी, मतलब ज़्यादा तीखा है या मीडियम तीखा है, तो बोलता है मीडियम तीखा है। And if you all like paneer you can add that. या फिर आप उनसे पूछ सकते हैं ऑल्टरनेटिव, मतलब इससे इसके अलावा और क्या अवेलेबल है। So you ask them is there any alternative, मतलब इसके अलावा कुछ है क्या, पनीर कढ़ाई तो है पर पनीर कढ़ाई नहीं खानी है तो और कुछ है क्या। So you ask them and then he says yeah this is what we have. So कोई और दो तीन सब्जियाँ वो बताएगा, अगर वो खानी है तो वो आप ऑर्डर कर सकते हो। Medium spicy, red gravy, green gravy, ये सब भी याद कर लो। सो देर आर सब्जी, कुछ सब्जियाँ ऐसी होती है जो रेड ग्रेवी में बनती है, मतलब उसका कलर रेड होता है। कोई सब्जियाँ होती है जो ग्रीन ग्रेवी में बनती है, कुछ होती है जो ऑरेंज ग्रेवी में या ब्राउन ग्रेवी में बनती है। तो यू कैन आस्क देम कि ये कौन से कलर की आती है, अगर if you are specified in that. जैसे कुछ कुछ लोगों को एक अगर रेड ग्रेवी में है सब्ज़ी तो दूसरी ग्रीन ग्रेवी में पसंद है। सो, जो भी आपको लगता है, whatever suits you, you can ask them. Also जब भी आप restaurant में uh, कोई रिजर्वेशन कैंसिल करना चाहते हो and you call them, so you can tell them we are sorry, we won't be able to make it, please cancel our reservation. मतलब हम आ, हम माफ़ी चाहते हैं कि हम नहीं कर आ पाएंगे आज, हमारा रिजर्वेशन प्लीज़ कैंसिल कर दीजिएगा। And it is good to cancel it at least three hours before, at least three hours, तीन घंटे पहले आप रिजर्वेशन कैंसिल करो। साढ़े सात बजे जाना है और आप सात बजे कैंसिल कर रहे हो, no.
So what you do is three hours before, so confirmation ले लो आपके फ्रेंड से कि जाना है ना, आ रहे हो ना, कौन नहीं आ रहा है, कौन आ रहा है। So you can get take a list of it. So this is all about how to talk in the restaurant in English. इसे याद कर लो, वीडियो को एक दो तीन चार जितने भी बार देखना है देख लो, ताकि वो सेंटेंसेस याद रहे, क्योंकि ये बेसिक सेंटेंसेस है जो आप किसी भी restaurant में यूज़ करोगे। And also make sure that you are polite and बहुत अच्छे से उनसे बात करो एंड एन्जॉय योर फूड। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल देन थैंक यू.